तो भाई इस video में स्टेबल HyperOS की बात करेंगे Mi 11x and Poco F3 के लिए। और ये जो अपडेट है ये काफ़ी दिनों से आ चुका है, काफ़ी दिनों से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, बट महाशिवरात्रि का भाई मैंने व्रत रखा था तो उसकी वजह से ये जो video है वो थोड़ी डिले हो चुकी है। तो इस video में हम इस अपडेट के बारे में बात करेंगे जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पर स्टेबल वर्जन यूज़ किया गया है इस बार, और इसका जो वीकली बिल्ड है उसका रिव्यू मैंने ऑलरेडी डाल रखा है इसी डेवलपर की ओर से, जो कि है एम मेटमा। और यहाँ पे आप देखोगे 1.0.3.0 बेस्ड आपको अपडेट मिलेगा। इसमें क्या कुछ नए चेंजेस है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप देखो यहाँ पे एंड्रॉयड 14 है और फेब 2024 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच है जो कि लेटेस्ट है। और इस बार जो कर्नल आपको मिलेगा वो यहाँ पे वॉयगर एक्स कर्नल आपको मिलता है। अब ये वाला जो कर्नल है इसमें आपको कर्नल एसयू का सपोर्ट बाय डिफॉल्ट इस रोम में मिल जाएगा। बट एक चीज़ है, अगर आपको यहाँ पे not working देखने को मिले ना तो एक बार जो कर्नल एसयू का ऐप है ना उसको अनइंस्टॉल कर देना, एंड उसके बाद जब आप ट्राई करोगे तो यहाँ पे आपको कर्नल एसयू का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब चेंज लॉग के ऊपर आगे बढ़ने से पहले भाई चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूंगा सब्सक्राइब करना और video को प्लीज़ लाइक कर सकते हो। यहाँ पे देखोगे तो फाइव जी प्लस वर्किंग है मेरा ऑलरेडी, और यहाँ पे आपको जस्ट अपना फर्मवेयर है ना रीजनल उसको फ्लैश करना है और आपका फाइव जी वर्क करेगा। अब ये है इसका चेंज लॉग, और ये Xiaomi 12F से पोर्टेड है, मल्टी लैंग्वेज आपको मिल जाएगा, क्लीन फ्लैश करना पड़ेगा और डिक्रिप्टेड है क्योंकि भाई जो पोर्टेड रोम होती है वो डिक्रिप्टेड ही रहती है। और यहाँ पे कर्नल एसयू का सपोर्ट आपको मिलेगा, लाइका कैमरा है, यहाँ पे ऑरेंज फॉक्स रिकवरी इंक्लूडेड है। उसके बाद हे गूगल आपका वर्किंग है, कोर पैच आपका अगर ना वर्क करे तो यहाँ पे एक फाइल है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। वैसे इस पोस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो ये वाला जो अपडेट है ये फर्स्ट स्टेबल रोम के ऊपर बेस्ड है। सबसे पहले मैं आपको कैमरा ही यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो कैमरा देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि लाइका 5.2 वर्जन है। और इसमें आपको HyperOS का सपोर्ट मिल जाता है क्योंकि जो यहाँ पे फीचर्स हैं, जो लेआउट है वो सारा का सारा HyperOS का मिलेगा। वैसे मैक्स जो video है वो आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर मैं सेटिंग की बात करूँ तो यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन का सेक्शन मिलता है और इसके जो यहाँ पर डेवलपर वर्जन है ना उसमें से काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं। लाइक आप नॉच की शेप चेंज कर सकते हो, राउंडेड टाइल्स का ऑप्शन मिलेगा और बिग टाइल्स का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। बाकी ये सारे फीचर्स मैंने आपको ऑलरेडी दिखाए थे। और iOS का डायनेमिक आइलैंड आप इनेबल कर सकते हो। वैसे Xiaomi वाला भी अच्छे से वर्क करता है, पर अगर आप चाहते हो तो ये आप ट्राई कर सकते हो। और इवन आप HyperOS का जो डिवाइस स्पेक्स है ना उसको इनेबल कर सकते हो। वैसे यहाँ पे आपको MIUI type मिल जाएगा। iOS status bar का ऑप्शन है, बट यहाँ से जो थीम है ना वो इस बार मिसिंग है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन है, जो कि ऑफकोर्स एंड्रॉयड 14 के फीचर्स हैं।
और इसी के साथ आपको यहाँ पर ऑलमोस्ट चीज़ें सेम मिलेंगी। मैं डिस्प्ले की अगर चीज़ें चेक करवाऊँ तो यहाँ पे देख सकते हो 120 ट्वेंटी हर्ट्ज़ वगैरह वर्किंग है। और जो इस बार स्टॉक कर्नल है ना, सॉरी जो लॉन्चर है, वो आपको यहाँ पर जो है बिल्कुल चाइना, प्योर चाइना वाला लॉन्चर मिलेगा। इसमें एनिमेशन स्पीड वगैरह है, अरेंज आइटम्स हैं, रिसेंट्स वाले सारे फीचर्स सेम स्टॉक लॉन्चर वाले मिलते हैं। नाउ अगर हम बात करते हैं इसके ऑप्टिमाइजेशन की, तो ये जो अपडेट है ये थोड़ा सा मेरे को बेटर लगा है। अगर आप इसकी ऑप्टिमाइजेशन देखोगे in terms of smoothness, app opening, closing animations में, बट कैमरा को क्लोज करते टाइम यहाँ पे लैग हुआ है जो कि आप क्लियरली देख सकते हो। और बट यहाँ पे नॉर्मली अगर आप ऐप्स वगैरह ओपन करोगे ना तो मेजर इशूज़ नहीं आएंगे और वो चीज़ आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो। ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड फास्ट और काफ़ी स्मूथ है। उसके साथ अगर मैं रैम मैनेजमेंट चेक करवाऊँ तो ये आप देख सकते हो, जो मैंने ऐप्स अभी ओपन किए उनको मैं फिर से ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो ऑलमोस्ट सारे के सारे ऐप्स आपको रैम के अंदर मिल जाएंगे और ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है। तो ऑप्टिमाइजेशन अच्छी है भाई। और यहाँ पे iOS के रिसेंट्स नहीं मिलेंगे, अगर वो चीज़ चाहिए तो आप इसका डेवलपर वर्जन ट्राई कर सकते हो जिसका video चैनल पे अपलोडेड है। और यहाँ पे आपका जो डिवाइस है ना वो आपको सर्टिफाइड मिल जाता है। बाकी आप गीकबेंच सिक्स के स्कोर्स देख सकते हो बिना गेम टर्बो वगैरह के, और इसमें आपको अनलिमिटेड स्पूफिंग वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है गूगल फोटोज़ में। वाइड वाइन एल वन आपको मिल जाएगा। एंड ये यहाँ पे सी पी यू थ्रॉटलिंग ग्राफ है जो कि सेवन परसेंट तक थ्रॉटल करता है और फिफ्टीन मिनट तक मैंने इसको रन किया। अब जो यहाँ पे एन टू टू बेंचमार्क और थ्री डी मार्क है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये स्कोर्स आपको एन टू टू के अंदर मिलेंगे, उसके साथ ये थ्री डी मार्क के स्कोर्स आप देख सकते हो। एंड अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो ये रोम मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि गेमिंग है ना वो थोड़ी सी वीक है इस कर्नल के साथ, जो कि आपको वॉयगर देखने को मिलता है। बट यहाँ पे आप ना एक अच्छी स्मूथनेस, स्टेबिलिटी, इन सब चीज़ों को यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो। और मैं पर्सनली इसको जो है as a daily driver use कर रहा हूँ ऑलमोस्ट जब से रोम आई है, दो दिन I think हो चुके हैं और अभी भी मैं यहाँ पे इसको यूज़ कर रहा हूँ। वैसे इलाइट रोम का जो नया अपडेट है वो आ चुका है, जिसका video आपको जो है मोस्ट प्रोबेबली जल्दी देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब कर सकते हो।